नार्मल रोड इस्थित खुर्रमपूर निवासी कपड़ा वैपारी राजकुमार सिंग की हत्या संपती की विवाद में की गई थी गीडा थाने की पुलिस ने उनके सगे भाई संजय सिंग, बहन गीता सिंग और विजय सिंग की पतनी विद्यावती को गरिफतार कर लिया है पूस्ताश में पता चला की घर में ही मूमबई की संपती को लेकर पंचायद बुलाई गए थी इसी दोरान राजकुमार सिंग को बेड़ पर धकेला गया और उनके सिर में चोट लगी और उनकी सास को रोका गया जिससे मौत हो गई मौत के बाद विजय सिंग अपने पुत्रविशेक सिंग और एक अन्य के साथ लेकर लास को एकला बंधे पर फेक आये थे पुलिस मुख्य आरोपी विजय सिंग की सरगर्मी से तलास कर रही है उनके सगे संबंधियों की भी जानकारी जुटाई जा रही है कॉल डीटेल की मदद से पुलिस आरोपितों की तलास में जुटी हुई है वही पकड़े गए आरोपितों के बारे में स्पी नौर्थ अर्विंद कुमार पांडे वा सियो केमपेल गंज दिनियस सिंग ने पुलिस लाइन्स में संयुक्त प्रेस कॉंफरेंस कर जानकारी दी इस दौरान स्पी नौर्थ अर्विंद पांडे ने बताए कि राजकुमार सिंग के छे भाई विजय सिंग, अजय सिंग, संजय सिंग, त्रिलोकी सिंग, राजेंद सिंग, बहन गीता, राधा, विमल सिंग है राजकुमार सिंग की भावी कुसमलता सिंग के द्वारा मुंबई में इस्ति जमीन का आदा हिस्सा देवर्त लोकी को दे दिया गया और आदा हिस्सा अभ्युक्त विजय सिंग को देने के लिए कही गई थी लेकिन बाद में जमीन विजय सिंग को ना देकर राजकुमार को दे दी इसी बाद को लेकर विजय सिंग को सदेव खुननस बनी रहती थी दरासल पती अजय सिंग की मौत के बाद कुसमलता अकेली हो गई थी उसके कोई बच्चे नहीं थे और पती की मौत के बदवा अकेली ही थी इस दौरान मार्श में राजकुमार सिंग मुंबई से आये थे अपने ससुराल में परिवार के साथ रह रहे थे आठ जून को विजय सिंग के ही कहने पर वा नार्मल इस्तित आवास पर आये थे पीट हो गई इस दौरान कमरे में राजकुमार सिंग की हत्या कर दी गई शव को छिवाने के लिए एकला बंधे पर ले जाकर फेक दिया गया था गिरिफतार करने वाली टीम में एसो गीडा देवेंद्र कुमार सिंग हेड कॉंस्टेबल राजीन रिवर्मा, कॉंस्टेबल पवनीश कुमार पांडे, अनुपम सुकला आदी शामिल रहे इस संबन में गुरभपु न्यूस से बात करते हुए एस पी नौर्थ अर्विंद पांडे ने कहा मिलेंगे तो पते हुए दिखी आशियल जनक केस है, एक अधेड़ों के द्रक्ति का सो मिला था, एक लाब बंदे पे, नौसर चुक की कंतलगत, और सिनाग्द भी नहीं हुई थी, उसके पास है हमारे एसो साब कोच एक टिकट मिला रिजर्वेशन का कैंसिल कराने का, उसने एक मुबाइल नमबर था, उसके माध्यां से बहुत तेजी में हम लोग लगे तो सिनाग्द जल्द ही हो गई थी, सिनाग्द हो गई तो मिलतक की पत्नी को इसे मुकर्मा हदाश कराया गया था, और बहुत आश्यर जनक धंसे उसम का सगा भाई है, इस विवाद को लेकर तीन अव्यक गिरफ्तार किया है, गेड़ा कुलिस बारा अच्छी सबग्दा प्लाट की है, बागी को भी सिख गिरफ्तार किया जाएगा उनको जेल बेले जाएगा, कारण ये था कि इनकी भावी थी जिनका मुंबई में प्लाट थ दूसरा भाई आशा करता था विजय सिंग कि बाकी हिस्सा हमको मिलेगा, वो प्लाट जाएगा इनकी भावी ने विजय को ना देखे जो मितक था उसको दे दिया, इस बात की खुनस थी और इसी बात को लेकर जाएगा पंचायद भी उसी जाएगा पंचायद में आठ लों के खिला पंचिकित हुआ है, तीन लोग अरेश्ट ही है, सारा मामला पाजबाती है, संपत्तिव बात संदू है, यह बता रहे हैं कि इसका फिल्म हुआ जाएगा पलंग के किसी जह है निचले से लगी है, दबल बेट में जह है, उसमें जो इसका सर टकराया है, ज झाल